Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने घर में कितना गोल्ड यानी कि सोना रख सकते हैं। वैसे तो गोल्ड कोई ऐसी चीज़ नहीं होती जिसे आपने घर में रखा तो आपको पुलिस पकड़ कर ले जाएगी, पर कहते हैं ना कि ज़रूरत से ज़्यादा कोई भी चीज़ हो तो नुकसान ही देती है। तो इसी तरह से गोल्ड खरीदना कोई अपराध नहीं है, पर ज़रूरत से ज़्यादा अगर आपने इसे घर में रखा तो आप पर मुसीबत ज़रूर आ सकती है। घर में सोना रखने की एक लिमिट होती है, इससे ज़्यादा सोना अगर आप अपने घर में रखते हैं तो आपकी मुश्किल बढ़ जाएगी। भारत में महिलाओं और पुरुषों के हिसाब से अलग-अलग सोने का वजन भी निर्धारित किया गया है। इतना ही नहीं, मैरिड और अनमैरिड के लिए भी एक गोल्ड लिमिट डिसाइड की गई है। तो ये रूल क्या है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। इनकम टैक्स एक्ट 1961 के सेक्शन 132 की डेफिनेशन के मुताबिक एक इनकम टैक्स ऑफिसर के पास ये अधिकार होता है कि वो किसी भी व्यक्ति की चीज़ों की जब्ती कर सकता है जिसने एक तय लिमिट से ज़्यादा उस वस्तु को अपने पास रखा हुआ है, जिसमें कि jewellery या फिर कोई और कीमती चीज़ें आ सकती हैं। law के अकॉर्डिंग एक महिला अपने पास 500 ग्राम सोना रख सकती है। इसके अलावा कोई अनमैरिड वुमेन 250 ग्राम गोल्ड अपने घर में रख सकती है। इसी तरह से पुरुषों की बात करें तो वो सिर्फ 100 ग्राम गोल्ड ही अपने पास रख सकते हैं। अब अगर किसी व्यक्ति के पास लिमिट से ज़्यादा गोल्ड है तो उसे उसका वैलिड सोर्स बताना होगा कि वो गोल्ड उसके पास कहाँ से आया और उसका प्रूफ भी उसे दिखाना होगा, तब वो उस गोल्ड को अपने पास रख सकता है। लेकिन बिना इनकम सोर्स बताए गोल्ड की लिमिट जो कि तय की गई है उससे ज़्यादा गोल्ड घर में नहीं रखा जा सकता। अगर उससे ज़्यादा गोल्ड पाया जाता है तो इनकम टैक्स ऑफिसर उसे जब्त कर लेते हैं, क्योंकि इसका मतलब ये लगाया जा सकता है कि व्यक्ति इनकम टैक्स पे नहीं करता। गोल्ड किसी भी फॉर्म में हो सकता है, या तो ये jewellery के फॉर्म में होगा या फिर कॉइन्स में होगा। लेकिन आपने अपनी इनकम से ज़्यादा गोल्ड घर में रखा है तो आपको इसका वैलिड प्रूफ ज़रूर बताना पड़ेगा। कई बार गोल्ड हमें गिफ्ट के तौर पर भी मिलता है या फिर वसीयत में मिल जाता है। तो इस तरह से मिला हुआ गोल्ड जिसकी वैल्यू पचास हज़ार रुपये से कम होती है वो टैक्सेबल नहीं होता। यानी कि अगर आपको गोल्ड गिफ्ट में या फिर वसीयत में मिला है जिसकी वैल्यू पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं है तो उस पर आपको टैक्स नहीं देना पड़ता। पर व्यक्ति को इसके लिए भी प्रूफ देने की ज़रूरत पड़ती है। अगर सोना विरासत में मिला है तो वसीयत में उसका जिक्र होना चाहिए, या फिर अगर गिफ्ट में मिला है तो देने वाले के नाम से उसकी रसीद ज़रूर कटी होनी चाहिए। तो दोस्तों, ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें हमने जाना कि आप कितनी लिमिट तक का गोल्ड अपने पास रख सकते हैं। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।